हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel certain study material में। और देखिए, आज हम बात करेंगे Polytechnic 4th Semester के subject Energy Conservation यानी ऊर्जा संरक्षण जो है, इसके देखिए फुल Syllabus को देखेंगे, जो भी कंटेंट है आपका, ठीक है, विद topic, ठीक है, सभी topic क्या करेंगे, इस, देखेंगे यहाँ पर कौन कौन से topic आपको स्टडी करनी है। और देखिए, इससे पहले अगर हम बात करें जस्ट आफ्टर आपका आरएसी का Syllabus हो चुका है, ठीक है, और हाइड्रोलिक्स एंड न्यूमेटिक्स का Syllabus आपका हो चुका है, सी एस सेकेंड का आपका Syllabus हो चुका है, सी एस सेकेंड का। और देखिए आपका ई एस का भी हो गया यानी इन्वायरमेंटल स्टडीज़। तो आपका देखिए जो आज होगा, आज आपको Energy Conservation का जो Syllabus है ये आपका फुल कॉन्सेप्ट आपका इसमें क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं और आपको इसमें देखिए जो practical होगा कौन सा होगा। तो देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें तो देखिए तो देखिए सबसे पहला जो आपका चैप्टर है बेसिक ऑफ एनर्जी, ठीक है। तो बेसिक ऑफ एनर्जी मतलब इसमें एनर्जी का आपको बेसिक लेवल का आपका सारा कुछ कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा इसमें आपका। तो देखिए इसमें आपको ये ये topic पढ़ने हैं, यहाँ पर topic देख लीजिए, जैसे क्लासिफिकेशन हो गया, ठीक है, एनर्जी का कॉन्सेप्ट हो गया, सेकेंडरी और प्राइमरी एनर्जी क्या होते हैं, कॉमर्शियल एंड नॉन रिन्यूएबल, यहाँ पर देखिए non renewable and renewable energy, ठीक है, विथ स्पेशल रेफरेंस के साथ आपको इसमें, और जैसे सोलर एनर्जी हो गया, कैपेसिटी हो गया, ठीक है, फैक्टर हो गया, ये सारा कुछ आपका इसमें पढ़ना है, ठीक है। जैसे देखिए दो सेकंड है, इसमें क्या पढ़ना है, ग्लोबल फ्यूल रिजर्व, और आपका इस देखिए यहाँ पर जो लास्ट है ये impact of energy usage in climate है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो सेकंड चैप्टर है, सेकंड चैप्टर में आपको जो चैप्टर है इसमें देखिए क्या सेकंड चैप्टर क्या है, तो Energy Conservation and EC Act 2020, sorry 2001, ठीक है। तो यहाँ पर 2001 के तहत का आपका Energy Conservation का कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये सारे आपको इसमें क्या है दिया हुआ है, इसमें सारा ये आपका topic दिया हुआ है, topic कवर हुआ है। तो देखिए topic क्या क्या है, इसे आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं तो ताकि आप आसानी से इसे समझ सकेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर थर्ड चैप्टर है, थर्ड चैप्टर देखिए यहाँ पर क्या है, थर्ड चैप्टर है electrical supply system and motors, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये थर्ड चैप्टर इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। ये जो चैप्टर ही आपका इम्पॉर्टेंट चैप्टर है। और देखिए इसमें जो आपको आ, इसमें देखिए ये काफ़ी लेंदी चैप्टर भी है, तो इसमें आपको जो topic मिलेंगे एमएमसी हो गया, देखिए यहाँ पर एमएमसी भी इम्पॉर्टेंट है, तो यहाँ पर ये आपको topic कवर करने हैं, ठीक है। ये सारे topic आपको मिलेंगे। उसके बाद देखिए जस्ट देखिए यहाँ पर जो फोर्थ चैप्टर है, फोर्थ चैप्टर है एनर्जी इफिशियंसी। यहाँ पर देखिए energy efficiency in electrical utility utilities, ठीक है, यहाँ पर उपयोगिता दिया हुआ, तो ये चैप्टर है आपका, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो ये topic वगैरह topic हैं, ये सारे topic आपको देखने हैं, ठीक है। तो ये topic हो गए। उसके बाद देखिए नेक्स्ट चैप्टर जो है, नेक्स्ट चैप्टर है लाइटिंग एंड डीजी। देखिए यहाँ पर डीजी सिस्टम है, तो यहाँ पर लाइटिंग एंड डीजी सिस्टम ये, ये भी आपका इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। यहाँ पर देखिए जो इसमें आपको देखिए यहाँ पर जो topic पढ़ने हैं, ये आपको ये topic पढ़ने हैं। उसके बाद देखिए आपको जो देखिए यहाँ पर सिक्स नंबर चैप्टर जो है वो क्या है, तो देखिए सिक्स चैप्टर जो है यहाँ पर energy efficiency in thermal utilities है, ठीक है, जो आपका उसमें उपयोगिता होंगी एनर्जी इफिशियंसी की वो, ठीक है, उसमें। तो यहाँ पर देखिए जो इसमें topic पढ़ने होंगे आपको, ये topic सारा लिखा हुआ है, ये topic आप देख लीजिए और स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो चैप्टर सेवन है Energy Conservation, यहाँ पर देखिए Energy Conservation बिल्डिंग कोड यानी ई सी बी सी इसे शॉर्ट में कहते हैं, तो यहाँ ये भी आपका इम्पोर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट जो चैप्टर है, चैप्टर आपका है एट नंबर चैप्टर है वेस्ट, देखिए यहाँ पर waste heat recovery and cogeneration, यहाँ पर इसके topic दिए हुए हैं ये। आ, उसके बाद देखिए यहाँ पर नाइन नंबर चैप्टर जो है वो आपका क्या है, जनरल एनर्जी सेविंग टिप्स, ठीक है। उसके बाद देखिए आपका ये आपका हो गया नाइन चैप्टर, और नाइन चैप्टर में आपको जो आपको जो topic है ये आपको topic दिया हुआ है। और उसके बाद देखिए देखिए यहाँ पर टेन नंबर चैप्टर है आपका, और देखिए एनर्जी ऑडिट, ठीक है, ten number chapter energy audit, यहाँ पर आपको ये topic दिए हुए हैं। अब देखिए उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर practical आपका दिया है, आपको practical लिस्ट यहाँ पर दी हुई है, इसको भी आप लोग देख लेंगे, ठीक है। practical लिस्ट मतलब आपके कौन-कौन से practical होने हैं ये भी आपको कंफर्म होना चाहिए। यहाँ पर देखिए, ये देखिए practical exercise है आपकी, यहाँ पर practical आपको दिया हुआ है, ठीक है, ई ई आर है और वी ई डी है, तो ये सारा आपका practical है, तो इसको आप लोग देख लीजिए, आपका यही practical कराया जाएगा जो आपकी यूनिवर्सिटी है, ठीक है। तो ये देखिए ये आज का क्या हुआ Syllabus हो गया Energy Conservation का। आप देखिए फाइनली क्या है, अब आपका एक ओनली बचा हुआ है, ठीक है, जो देखिए जो देखिए देखिए यहाँ पर जो कैड होगा, ठीक है, कैड कैम, ये आपका कैड कैम जो है ये आपका इसका Syllabus अभी बचा हुआ है, इसका आपको बता दिया जाएगा कल, ठीक है। तो जो जितना ये सारा Syllabus बता दिए इसे आप लोग रिवाइज कर लें, ठीक है, मतलब आप समझ लें कि क्या-क्या आपको पढ़ना है, क्या-क्या स्टडी करना है, सारा कुछ एकदम अकॉर्डिंग टू topic सब आप, आप देख लेंगे, ठीक है। अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।